हेलो दोस्तों, नमस्कार। फिर से एक और नए बिकाऊ ज़मीन की वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। आज जो है बहुत ही नई लोकेशन की ज़मीन लेकर आए हैं। अगर आप इस लोकेशन की ज़मीन को ख़रीदना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक देखना। वीडियो को थोड़ा सा भी भगाना मत, नहीं तो आपको मालिक का मोबाइल नंबर नहीं मिल पाएगा। तो हम इसी वीडियो में आपको मालिक का मोबाइल नंबर दे देंगे, तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन की घंटी को भी ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिए, ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को बराबर मिलती रहे। तो चलिए बिना किसी देर के हम इस वीडियो को स्टार्ट कर ही देते हैं। तो यह राजस्थान राज्य में आपको ज़मीन मिलने वाली है। जी हाँ साथियों, राजस्थान राज्य में आपको ज़मीन मिल जाएगी, बहुत ही कम कीमत में आपको मिलेगी। बता देते हैं टोटल ज़मीन यहाँ पर आपको कितना मिलने वाला है। टोटल ज़मीन आपको यहाँ पर पैंसठ बीघा मिल जाता है। जी हाँ साथियों, पैंसठ बीघा टोटल आपको ज़मीन मिल जाता है। अगर आप इस ज़मीन को ख़रीदना चाहते हैं तो वीडियो को थोड़ा सा भी भगाना मत। अगर इस चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन की घंटी को भी ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिए, क्योंकि अगर आप लोग हमें सपोर्ट करेंगे तो हम भी आपको सपोर्ट करेंगे। हम आप लोग से यही एक निवेदन करना चाहते हैं कि आपको मालिक का मोबाइल नंबर भी हम इसी वीडियो में देंगे, लेकिन आपको बता दूं कि जब तक हम आपको मालिक का मोबाइल नंबर देंगे तो वहाँ पर आपको मालिक का के पास किस समय संपर्क करना है वह भी हम शेड्यूल बताएंगे। तो जो वो शेड्यूल जब तक आपको नहीं पता रहेगा तब तक आप कॉल ना करना। जी हाँ साथियों, रात में कॉल ना करना, दिन में ही कॉल करना। तो आपको हम दिन में समय बता देंगे किस समय आपसे बात करना है ज़मीन के मालिक से। तो चलिए पहले हम बता देते हैं कि किस ज़िले में आपको ज़मीन मिलने वाली है। तो यह बूंदी ज़िले की ज़मीन है। जी हाँ साथियों, बूंदी ज़िले में आपको यहाँ पर ज़मीन मिल रही है। इसकी जो तहसील है इंद्रगढ़ तहसील है, जो कि तहसील से और ज़मीन की दूरी लगभग आपको 18 किलोमीटर पड़ जाता है। जी हाँ साथियों, 18 किलो के 18 किलोमीटर के लगभग में आपको यहाँ पर ज़मीन पड़ने वाला है इंद्रगढ़ से। यहाँ पर गांव की बात करें तो गांव का नाम है तकिया। जी हाँ साथियों, तकिया गांव का नाम है। बात करें मालिक के नाम के बारे में तो मालिक का नाम है राम मूरत प्रजापत। जी हाँ साथियों, राम मूरत प्रजापत या प्रजापति जाति से बिलोंग करते हैं। बात करें यहाँ पर जो है पानी के साधन के बारे में तो पानी के साधन के लिए ज़मीन के मालिक का खुद का समरसेबुल है, जिसका वाटर लेवल आपको हम बता देते हैं कि वाटर लेवल कितना है। तो वाटर लेवल आपको यहाँ पर मिल जाता है अठहत्तर फीट पर। जी हाँ साथियों, अठहत्तर फीट पर आपको यहाँ पर वाटर लेवल मिल जाता है। बात करें खेती के बारे में तो यहाँ पर आलू गेहूँ की फसल लगी हुई है और यहाँ पर सभी प्रकार की फसलें हो जाती हैं। और यहाँ पर लाइट की व्यवस्था की बात करें तो आपको लाइट की व्यवस्था के लिए आपको खेत में ही खंभे आपको गड़े दिखाई दे रहे हैं। तो इसी खंभे से आप यहाँ पर लाइट का कनेक्शन भी करा सकते हैं, जो कि 20 से 22 घंटे आपको यहाँ पर लाइट का जो है लाइट मिल जाती है।
और यहाँ पर बता देते हैं आपको कि ज़मीन के मालिक का जो है यहाँ पर किसी प्रकार के इस खेत से कोई विवादित ज़मीन नहीं है। जहाँ साथियों कोई विवादित ज़मीन नहीं है या ज़मीन के मालिक का जो है पुश्तैनी ज़मीन है, यहाँ पर किसी प्रकार का कोई लोन वगैरह नहीं लिया गया है। और हम बता देते हैं कि यहाँ पर अगर हम यूट्यूब चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं तो उनसे भी किसी प्रकार का कोई चार्ज या कोई कमीशन नहीं लेते हैं। चाहे तो ज़मीन के मालिक हों या फिर जो ज़मीन खरीदता है उनसे भी मैं किसी प्रकार का कोई कमीशन नहीं लेता हूँ। तो आपको मालिक का मोबाइल नंबर दे देते हैं, आप लोग मालिक के मोबाइल नंबर पर जाके आप संपर्क कर सकते हैं और सारी जानकारी आप मालिक से ले सकते हैं। तो मालिक का मोबाइल नोट नंबर नोट कर लीजिए। उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर रेट ज़मीन का क्या है और एक बीघे में कुल कितना बिस्वा होता है। तो आपको यहाँ पर बता दूँ, एक बीघे में आपको यहाँ पर बीस बिस्वा मिल जाता है। जी हाँ साथियों, एक बीघे में आपको बीस बिस्वा मिल जाता है और प्रत्येक बिस्वे में आपको यहाँ पर बारह सौ पचास स्क्वायर फीट मिल जाता है। कुछ जगह यहाँ पर तेरह सौ पचास फीट स्क्वायर फीट होते हैं एक बिस्वे में, लेकिन यहाँ पर बारह सौ पचास स्क्वायर फीट है यहाँ पर एक बिस्वे में। और यहाँ पर जो है ज़मीन का रेट इक्कीस हज़ार रुपये प्रति बीघा के हिसाब से दिया जाएगा। जी हाँ साथियों, इक्कीस हज़ार रुपये प्रति बीघा के हिसाब से दिया जाएगा। अगर आप इस रेट में लेने को इच्छुक हैं तो खरीद सकते हैं, हम आपको मालिक का मोबाइल नंबर प्रोवाइड करा देते हैं। मालिक का मोबाइल नंबर लेने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप मालिक का मोबाइल नंबर ले सकते हैं। अगर वहाँ से आपको नहीं मिलता है मोबाइल नंबर तो हम आपको जो है कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दीजिएगा और वहाँ पर आपको मालिक का मोबाइल नंबर हम दे देंगे। तो हमें आशा नहीं, पूरा विश्वास है कि आपको यह ज़मीन का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, साथ में बेल आइकन की घंटी को भी ज़रूर दबा दें। हमें आशा नहीं, पूरा विश्वास है कि आपको यह ज़मीन पसंद आई होगी। तो मालिक का मोबाइल नंबर लेने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप ले सकते हैं। नहीं तो फिर आप हमें कमेंट में कमेंट कर दीजिएगा, तो हम आपको वहाँ पर मालिक का मोबाइल नंबर पर्सनल आपको हम दे देंगे। मालिक का मोबाइल नंबर इस यहाँ पर इसलिए हम नहीं दे रहे हैं क्योंकि ज़मीन के मालिक जो कहे हैं कि यहाँ पर अगर, क्योंकि हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से 10-15 मिनट के अंदर या एक घंटे के अंदर में ज़मीन बिक जाती है, तो मोबाइल मालिक का मोबाइल नंबर जो है अंदर से, वीडियो के अंदर से डिलीट करना मुश्किल हो जाता है, तो इसीलिए हम वहाँ पर मालिक का मोबाइल नंबर नहीं दे रहे हैं। तो चलिए फिर मिलेंगे किसी और नए लोकेशन की वीडियो की जानकारी लेकर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।